Gaddafi stadium Lahore, Pakistani cricket team का वो मैदान जो आईसीसी champions trophy 2025 में सबसे ज़्यादा मैचेस को होस्ट करने वाला है। अगर ये कहा जाए कि आईसीसी champions trophy 2025 में उसका home ground Gaddafi stadium Lahore होगा तो गलत नहीं होगा। ये वो मैदान होगा जहां पे इंडियन cricket टीम अपने सभी मैचेस खेलेगी। यहीं पर इस मेगा इवेंट का सबसे बड़ा मैच यानी कि फाइनल भी खेला जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि ये cricket स्टेडियम पचहत्तर फीसद अभी मुकम्मल होने वाला बाकी है। इसकी रेनोवेशन और अपग्रेडेशन की वजह से यहाँ पे काम काफ़ी खटाई में पड़ता नजर आता है और ऐसा लग भी नहीं रहा कि ये Gaddafi cricket stadium ICC champions trophy तक मुकम्मल हो पाएगा। यही वजह है कि जब पिछले हफ्ते आईसीसी की टीम ने पाकिस्तानी cricket स्टेडियम्स का दौरा किया तो उन्हें बाकी किसी चीज़ पर एतराज़ नहीं था। उनका एतराज़ सिर्फ ये था कि पाकिस्तानी cricket स्टेडियम की ये जो रेनोवेशन या फिर अपग्रेडेशन चल रही है, ये आईसीसी champions trophy तक कैसे मुकम्मल होगी, क्योंकि जब भी कोई आईसीसी इवेंट होता है तो इस इवेंट के शुरू होने से कम अज़ कम भी पंद्रह दिन और ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने पहले उस cricket बोर्ड का और इस cricket स्टेडियम का जो कंट्रोल होता है वो आईसीसी के सुपुर्द कर दिया जाता है। यानी कि उसके बाद जहाँ पे वो टिकट्स का होता है, वहाँ पे जो डिस्प्ले होता है, एडवर्टाइज होती है, यानी कि जो भी cricket स्टेडियम में जो भी एंट्री के लिए अलाउ होता है वो सबको आईसीसी मॉनिटर कर रहा होता है, आईसीसी ही उसको लीड कर रहा होता है। जब पाकिस्तानी cricket स्टेडियम्स की रेनोवेशन ही मुकम्मल नहीं होगी तो फिर हम कैसे आईसीसी को पाकिस्तानी cricket बोर्ड, Qaddafi stadium हो, नेशनल स्टेडियम हो या फिर पिंडी का cricket स्टेडियम हो, उसका कंट्रोल कैसे प्रोवाइड कर सकते हैं। कहा गया था कि पाकिस्तानी cricket स्टेडियम की अपग्रेडेशन बहुत जल्द मुकम्मल हो जाएगी, लेकिन अक्टूबर शुरू हो चुका है, ज़्यादा से ज़्यादा भी चार महीने का वक्त बाकी रह चुका है और अभी तक तकरीबन पचहत्तर फीसद काम पाकिस्तानी स्टेडियम्स का मुकम्मल होने वाला रहता है। अगर Gaddafi Cricket Stadium की बात की जाए तो इसकी रेनोवेशन में अभी इसकी बाउंड्री तक शायकीन को बैठने का एक अच्छा नज़ारा प्रोवाइड किया जाएगा, क्योंकि अगर आपने पहले Gaddafi Cricket Stadium में मैचेस देखे हों तो आपको इस बात का बखूबी अंदाज़ा होगा कि Gaddafi cricket stadium Pakistani cricket team का सबसे ख़राब व्यू वाला पॉइंट है, जहां पर अगर आप मैच देख रहे हो तो फासला इस कदर ज़्यादा होता था कि आपको जो प्लेयर्स हैं वो नज़र ही नहीं सही तरीके से आ रहे होते थे। यही वजह है कि पाकिस्तानी cricket बोर्ड ने इसकी रेनोवेशन का फैसला किया, लेकिन आईसीसी champions trophy के शुरू होने से सिर्फ छः महीने पहले ही इसकी रेनोवेशन का फैसला किया गया। यहाँ पर तकरीबन Gaddafi Cricket Stadium मुकम्मल का मुकम्मल नया बनाया जा रहा है, लेकिन छः महीने में किसी भी cricket स्टेडियम को बनाना कोई आसान बात नहीं होती, चाहे उसकी रेनोवेशन भी हो, क्योंकि ऐसे काम के लिए तो तीन साल पाँच साल इतना वक्त कम अज़ कम लग जाता है। और बहुत ही कम लोग इस बात को जानते हैं कि पाकिस्तानी cricket बोर्ड ने जब Gaddafi Cricket Stadium Lahore की रेनोवेशन का फैसला किया तो उनका ख्याल था कि Gaddafi Cricket Stadium के पास गुलबर्ग में एक फाइव स्टार होटल भी बनाया जाएगा। ना सिर्फ फाइव स्टार होटल बनाया जाएगा बल्कि इस फाइव स्टार होटल से Gaddafi Cricket Stadium तक एक अंडरपास भी बनाया जाएगा, जो पूरा स्टेडियम से लेकर होटल तक अंडर कवर होगा। वहां से टीम स्टेडियम से बस में बैठेंगी और सीधा स्टेडियम में आ जाएंगी, यानी कि एक बहुत ही शॉर्टकट होगा जिसमें जो लोग हैं उनको इस वीआईपी मूवमेंट की वजह से ना तो वेट करना पड़ेगा और ना ही जो Gaddafi Cricket Stadium के सराउंडिंग एरिया में लोग रहते हैं उन्हें सेफ्टी की वजह से प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा। लेकिन अब पाकिस्तानी cricket बोर्ड कहता है कि उसके लिए टाइम कम है और अगर देखा जाए तो किसी भी फाइव स्टार होटल को मुकम्मल करने के लिए बहुत लंबा टाइम पीरियड रिक्वायर होता है। यही वजह है कि पाकिस्तानी cricket बोर्ड कहता है कि वो Gaddafi Cricket Stadium के पास ही एक बड़ी बिल्डिंग को रेंट पर लेने का सोच रहा है, जहाँ पर वो फाइव स्टार होटल की पूरी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेगा और इस करीब तरीन पॉइंट से ही Gaddafi Cricket Stadium में टीम्स को लाने का बंदोबस्त किया जाएगा। लेकिन सवाल यही पैदा होता है कि आप ग्राउंड में उसके पास होटल का बंदोबस्त तो कर लेंगे, लेकिन इस cricket स्टेडियम में जो अपग्रेडेशन रेनोवेशन का काम चल रहा है उसका क्या करेंगे? आप अंदाज़ा लगाएं कि Gaddafi stadium में अभी बेसमेंट की कंक्रीट का काम हो रहा है। Gaddafi Cricket Stadium के पास जो एक खंदक बनाई गई है उसके कंक्रीट का काम हो रहा है, वह मुकम्मल होगा, उसके बाद स्टैंड्स का काम स्टार्ट होगा। स्टैंड्स को बाउंड्री के बिल्कुल पास लाया जाएगा। जब स्टैंड्स को बाउंड्री के पास लाया जाएगा तो डेफिनेटली Gaddafi Cricket Stadium में जो बैठने की गुंजाइश है वो भी खुद ब खुद बढ़ जाएगी। बहुत ही कम लोग इस बात को जानते हैं कि Gaddafi Cricket Stadium Lahore में उन्नीस सौ छियानवे के cricket वर्ल्ड कप का फाइनल खेला गया था। जब यहाँ पे फाइनल खेला गया तो उस वक्त यहाँ पे बैठने की गुंजाइश बासठ हज़ार थी, लेकिन क्योंकि अवाम ज़्यादा आ गई थी तो उसी वजह से यहाँ पे चौंसठ हज़ार लोगों ने बैठकर cricket वर्ल्ड कप का फाइनल देखा था। अब champions trophy Pakistan में है, इसका सबसे बड़ा मैच Pakistan और इंडिया के दरमियान champions trophy का यहीं पर लाहौर में खेला जाएगा। पाकिस्तानी cricket बोर्ड कोशिश कर रहा है कि Gaddafi Cricket Stadium की जो कैपेसिटी गुंजाइश है वो सत्ताईस हज़ार से बढ़ाकर पैंतीस हज़ार तक की जाए या फिर इसको चालीस हज़ार तक किया जाए। लेकिन अगर for example Gaddafi Cricket Stadium की गुंजाइश चालीस हज़ार हो जाती है तो आप यहाँ पे लिखवा लीजिएगा, जब Pakistan इंडिया का मैच होगा तो यहाँ पे चालीस हज़ार के बजाय पैंतालीस हज़ार या हो सकता है पचास हज़ार तक लोग भी इस cricket स्टेडियम में आ जाएं, मैच को देखें। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसे लोग कैसे आएंगे। लोग आ जाते हैं क्योंकि चाहे Pakistan हो इंडिया हो कोई भी स्टेडियम हो, जब वहाँ पे कोई बड़ा मैच होता है तो शायकीन प्लस हो जाते हैं उसकी गुंजाइश से भी। Gaddafi Cricket Stadium की बाउंड्री के पास उसके जो स्टैंड्स हैं, चेयर्स हैं, उसका काम होगा, बेसमेंट का होगा, यहाँ पे एक नश्तर कॉम्प्लेक्स उसके साथ है, वहाँ पे एक वाटर टैंक का काम होगा वो होगा, फिर उसके ऊपर यहाँ पे फ्लोरिंग का काम होगा, यानी कि इसके ऊपर जो मंजिलें हैं Gaddafi Cricket Stadium की, वहाँ पे मीडिया सेंटर्स की, ड्रेसिंग रूम्स की, वो बनेगी। उसके बाद बारी आएगी cricket स्टेडियम में जो सराउंडिंग लाइट्स होंगी, यानी कि पाकिस्तानी cricket बोर्ड कहता है कि Gaddafi Cricket Stadium में अल्ट्रा एच डी लाइट्स को इंस्टॉल किया जाएगा, जो कि रात को भी नहायत ही शानदार व्यू ना सिर्फ शायकीन को प्रोवाइड करेंगे बल्कि जो टीवी ब्रॉडकास्टर्स हैं उनका व्यू पॉइंट भी काफ़ी बेहतर हो जाएगा, क्योंकि ये जो सराउंडिंग लाइट्स होंगी ये पूरे स्टेडियम में फैली होंगी, जिसकी वजह से cricket स्टेडियम में मैच के दौरान ये जो आपको खिलाड़ियों का साया ग्राउंड में नजर आता है वो नहीं आएगा। यानी कि एक बिल्कुल यूनिक किस्म का तजर्बा होने जा रहा है Pakistan में। इससे पहले Pakistan में ऐसा कोई cricket स्टेडियम नहीं है। लेकिन ये अभी तक एक बड़ा सवाल है कि Gaddafi Cricket Stadium की रेनोवेशन आप कैसे मुकम्मल कर लेंगे, इतने कम वक्त में आप इसको कैसे मुकम्मल कर लेंगे। एक मैदान जिसकी गुंजाइश बासठ हज़ार थी उसको आप सत्ताईस हज़ार पे कैसे लेकर आए, और इतना लंबे वक्त से आपने Pakistan के cricket स्टेडियम की रेनोवेशन अपग्रेडेशन क्यों नहीं की, ये एक बड़ा सवाल है। आईसीसी champions trophy की होस्टिंग राइट्स Pakistan को मिले चार साल का टाइम गुजर चुका है। इन चार साल में Pakistan में किसी ने भी Gaddafi stadium हो, नेशनल स्टेडियम हो, इनकी अपग्रेडेशन का नहीं सोचा, या फिर अब अगर नहीं सोचा था तो आप Gaddafi stadium को champions trophy के बाद अपग्रेड कर लेते। छः महीने का टाइम है। अब यहाँ पे मेरा भी सवाल है कि इतना टाइम कम क्यों था, पहले क्यों नहीं सोचा? तो उसकी वजह यह है कि पिछले तीन चार साल से Pakistan की सूरत हाल ही ऐसी है, कुछ पता नहीं होता कब यहाँ पे गवर्नमेंट बदल जाए, कब यहाँ पे चेयरमैन पीसीबी बदल जाए, कब यहाँ पे पाकिस्तानी cricket टीम का कोच बदल जाए, मैनेजमेंट कमेटी बदल जाए। जब एक बार इतनी ज़्यादा तब्दीलियाँ होती रहेंगी तो फिर कौन काम करवाएगा। लेकिन मोहसिन नकवी जो पाकिस्तानी cricket बोर्ड के इस वक्त चेयरमैन है, वो एक साल तक पंजाब के केयर टेकर चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं। उनके दौर में कहा जाता था कि ये छः महीने का प्रोजेक्ट डेढ़ महीने में, दो महीने में मुकम्मल करने की सलाहियत रखते हैं। यही वजह है कि Pakistan में बहुत से लोगों को उम्मीद है कि Mohsin Naqvi ICC champion trophy से कबल पाकिस्तानी cricket स्टेडियम्स की Renovation अपग्रेडेशन मुकम्मल कर लेंगे। अगर तो मुकम्मल हो गई तो मोहसिन नकवी की बहुत वाह होगी, लेकिन अगर नहीं हुई तो मोहसिन नकवी का ये काम Pakistan की जो कौम होगी, cricket के फैंस होंगे, वो कभी नहीं भूलेंगे, क्योंकि हम एक तीस साल के बाद एक आईसीसी इवेंट को होस्ट करने जा रहे हैं। हम अपने स्टेडियम का काम छेड़ लेते हैं और cricket स्टेडियम का जो मैच है वहाँ पे होने वाले वो इतने करीब आ जाते हैं और अभी तक 75% स्टेडियम का काम मुकम्मल ही नहीं हुआ। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अच्छा लगे तो cricket Qasim Saleem को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हमारी भी दुआ है आपकी तरह के ये स्टेडियम्स का काम मुकम्मल हो, हम यहाँ पे मैच देखें, टीम्स आएँ, तारीफ करें कि पाकिस्तानी स्टेडियम अच्छा बनाया है। अगर ना बना तो वो हमेशा आप लोगों को इस बात पर कोसते रहेंगे। शुक्रिया।